हालो फेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में इस वीडियो क्लास में हम डिसक्स करेंगे कुछ और कोश्चिन और इसमें मैंने लिए हैं फ्रीज डिप्लीस्मेंट के कुछ कोश्चिन और फ्रेजल वर्प्स के कुछ कोश्चिन यह पूरी तरीके से तो हम देखेंगे और discuss करेंगे यह कोस्टिन थोड़े से थोड़े से clerk exam oriented है clerk exam में आने के उनकी ज्यादा संभाब ना है लेकिन प्री में भी पूछे जा सकते हैं लेकिन आपको सभी तरह के questions की प्रेक्टिस करना है वैदर सिंपल और इजी और तफ और complicated or tricky आपको सभी तरह के questions की practice करना है क्योंकि यदि आप tough questions की practice करते हैं और सरल चीजह जो है वो आपको नहीं पता है जो common चीजह है नहीं पता है तो उसमें भी फिर आप score नहीं कर पाएंगे तो यहां से इस question को पढ़ते हैं इसमें एक particular phrasal verb दी है यहां पर nod off और उसको आपको उसके meaning को आपको पता करना है you were so tired after the game that you nod off on the couch couch हम बोलते हैं गद्दे को या sofa को जिसमें हम सोते हैं या बैठते हैं couch ठीक है तो इस sentence का meaning क्या निकल रहा है you were so tired after the game game के बाद आप इतने ठक चुके थे आप इतने exhaust हो गए थे इतने ठक चुके थे कि couch पर आप ठकने के बाओ जब couch पर बैठेंगे तो आपका क्या होगा आप normally आपको जपकी आ जाएगी या आप सो जाएगे तो nod off यहां पर सही है nod off जो nod off का जो meaning होता है वो होता है सो जाना ठीक है fall asleep इसका meaning होता है लेकिन चुकी यह sentence past में है तो इसलिए nod off ना लिखते हुए हम लिखेंगे nodded off ठीक है nodded off का option यहां पर दिया हुआ है D इसका सही answer इसका होगा nod off nod off का आर्थ होता है fall asleep second question देखते है he did not drink enough water so he pass out at the end of the race चुकी उसने sufficient quantity में पानी नहीं पिया था इसलिए यदि आप पानी नहीं पी थे हैं sufficient quantity में और race आप दोड़ते हैं तो क्या होगा आपके अंदर पानी की कमी हो जाएगी और आप faint हो जाएगे ठीक है बेहोश होके गिर सकते हैं आप तो pass out का मतलब वही होता है faint होना लेकिन ये चुकी sentence past tense में है past tense indicate हो रहा है यहां से he did not ठीक है तो इसलिए इस phrasal verb को हम pass out ना लिखते हुए past out लिखेंगे past doubt ठीक है past doubt कार्थ होता है faint हो जाना बेहोश होके गिर जाना तो इस तरीके से इसका अंसर होगा see आगे कुछ question और देखते हैं she had so many cats that she kept mix up their names देखें यदि चारपाँ चीजे हैं आपके पास और उनके अलग लग नाम हैं और आप उनके नाम नाम को mix करते रहते हैं तो उसी को हम mix up बोलते हैं लेकिन यहां पर थोड़ा सा आपको उसमें changes करने पड़ेंगे चुकि यहां पर कैप्ट लगा हुआ है कैप्ट य特ा कैप्टम के बाद हम लोग के अईजी form काocol करते हैं क्योंकि कैप्टन जो है ये इक प्रेपोजिशनल फ्रेज है हाँ ठीक कीप होन का मतलब होता है करते रहना कैपट आन मतलब करता रहा हम के चला गया ये और कैप्ट Tucson की जगे हम kept भी बोलते हैं keep on की जगे हम keep भी बोलते हैं तो इसका मतलब होता है किसी काम को लगातार करते रहना ठीक है चुकि यह prepositional phrase है और preposition के बाद हम वर्ब की ing form का प्रियोग करते हैं प्रोपोजिशनल phrases के बाद चाहे कोई सा भी प्रोपोजिशनल फ्रेज हो इन जैसे लुक फॉरबर टू हो या विदे व्यू टू हो या इन इस्पाइट ओफ हो या डिस्पाइट ओफ हो ठीक है इन सभी के बाद हम प्रोपोजिशनल फ्रेजिस के बाद वर्ब की ing form का प्रियोग करते हैं यह रूल है और यहां पर इसी चीज को फॉलो करना पड़ेगा तो के बाद यहां पर mix-up तो सही है लेकिन mixing up यहां पर आपका होना चाहिए ing form का प्रियोग के बाद आपको करना होगा इसलिए यहां पर आपका सही आंसर होगा कोश्शन नंबर फॉर हम देखते हैं if you do not want to take take part in the game you can look buy for now if sentence का मतलब क्या है सिंटरस का मतलब यह एक य不行 नहीं करना चाहते यदी पार्टी सिर्पेट नहीं करनाचाते यदी हिस्सा नहीं लेना चाहते तो आप क्या कर सकते हो आप दर्शक बन सकते और दर्शक बनने कू दर्शक जो लोग होते हैं को हम बोलते लोकरस्ण लकरस्ण लेकिं लोकरस्ण का ओर फॉर्ब यहां पर आपको चाहिए तो off बोल सकते हैं याँ पर लिकवान कोह उसकी तक लुकर कर सकते हैं लुकान और चुकि नाव लगा है तो इसके पहले फॉर लगेगा तो यहां पर आपको बोलना उपढ़ेगा लुकॉल लुकार फोर नाओ है लुकारन फॉर नाओ हाँ दिया है इसमें डी ऑप्शन सही होगा नेक्स सेंटेस पढ़ते हैं I feel so let up because the promised me a puppy but all I got was a doll देखें सेंटेस का मतलब क्या है कि उन्होंने मुझे promise किया था promise किया था कि वो मुझे पपी देंगे एक कुद्य का बक्च्चा देंगे ठीक है लेकिन मुझे क्या मिला मुझे टॉल figures यह राश था या निरास थी तो यहां पर जो subscribe time को डालना पड़ेगा और disappoint होने का सैंस यो निकलता है वो लेट डाउन से निकलता है Hundreds अप से नहीं लेट डाउं आपका सही आंसर होगा लेट अपका मतलब होता है किसी चीज जैसे आप किसी एक्टिवीटी को कर रहे हैं इंटेंसिटी के साथ कर रहे हैं तो उसमें धी अधी इसके आप को कर रहे हैं उसमें भील मत आने दोसको हम इसको हम बोलते हैं लेट डाउन एक निराश होने को हम बोलते हैं में let Down तो let Down हम नाउन के वोटu करते हैं जैसे इट वाजी निर्षा थी एक बहुत-बडा दिसबॉइंटमेंट था तो लेड़ दाउन आप इस तरह सीक्राइब लेटप का मतलब होता है किसी चीज में धील देना किसी चीज को उतनी सिंसियर्टी के साथ नहीं करता जैसे आप पहले कर रहे हैं तो यहां पर आपका सही आंसर होगा लेट डाउन सेंटेंस यह बोले की कोशिश कर रहा है कि मैं न्यूजपेपर पढ़ता हूं डेली या पढ़ती हूं डेली ताकि मैं अपने आपको अपडेट रख सकूंँ तो कीप यहां पर कीप वर्ड आएगा तू कीप विद टू टू कीप अप हां वित्तों इसमें दिये हैं टू कीप विद होता है एक्चुली तो सी इसमें आपका सही आंसर होगा नेक्स्ट देखते हैं इवन आफ्टर टॉकिंग यह टाइप टू के कोश्चन है और इसमें थोड़ा सा ग्रेमेटिकल सेंस में आपको करेक्शन करना हो होगा इवन आफ्टर टॉकिंग दा मैटर फॉर आस वी कुद नोट अराइब एक डिसीजन मतलब उस मैटर पर हम काफी दिर तक बात करने के बाब जूद भी वी कुद नोट अराइब एक डिसीजन हम एक सही डिसीजन पर नहीं आ पाए या कंकूरूड नहीं कर पाए तो जब आप किसी सब्जेक्ट पर चर्चा करते हैं तो अनलिटिकल बे में जब आप किसी चीज़ पर चर्चा करते हैं और उसके थूँ आफ इनफर करना चाहते हैं किसी चीज़ को कन्कूरूड करना चाहते हैं तो उसके लिए हम बोलेंगे उसके लिए आप बोल सकते हैं टौक वburst के ौवर दर फिर किसी चीज करने किसी बारे पर चर्चा कर रहे हैं कि अधु x निकाल सके सी इसने इस संवे इन निकुश करने के लिए तॉ candle should Let us see the next question He advised his son उसने अपने सन को एडवाइस किया Not doing anything which is against his Consense मतलब उसने अपने सन को एडवाइस किया कि वो कोई भी ऐसी चीज ना करे जो उसकी अंतरात्मा के खिलाफ हो Consense का मतलब होता है अंतरात्मा ठीक है Consense एक word होता है Consense जिसका मतलब होता है कि आप aware है ठीक है आप सचेथ हैं आप aware है उसको हम बोलतें Consense और यह है Consense Consense मतलब आपका यह आत्मा है आपका यह अंतरात्मा है उसको हम बोलतें Consense तो He advised his son देखे उसने अपने सन को एडवाइस किया लेकिन Advise एक ऐसी word है जिसके बाद हम 2 प्लस V1 लगाते हैं तो यहां पर not doing के स्थान पर या तो लगा सकते हैं He advised his son not to do not to do लगा सकते हैं लेकिन not to do इसमें नहीं है और not to do के स्थान पर आप never to do भी लगा सकते हैं 2 प्लस V1 आप लगा सकते हैं नोट टू डू या नियवर टू डू आप लगा सकते हैं तो इसमें आपका सही आंसर होगा aj next question , Recently there has been suddenly increase the price of oil recently there has been there has been like a hundred shit recently there has been increase increase in the price of oil recently there has been there has been यहां पर आप लगा सकते हैं इंक्रीज यहां पर आपको बुलना पड़ेगा सदन यहां पर इंक्रीज और इंक्रीज जो हुआ है कि सीच में हुआ है इंदा प्राइस ऑफ और देर हैस बीन यहां पर आप लगा सकते हैं ए ठीक है देर हैस बीन आ सदन इंक्रीज इंदा प्र तो किसी चीज को किसी चीज का आपको नाम यहां पर बताना पड़ेगा, there has been a sudden increase in the price of oil, चुकि sudden increase एक नाउन है, और उसको qualify कर रहा है, adjective sudden, increase एक नाउन है, increase में जब अब एडी लगाते हैं तो वर्ब की फॉर्म होती है, ठीक है, increase का मतलब होता है किसी चीज का बढ़ना या ब तो यहां पर आपका, c यहां पर आपका सही आंसर होगा, a sudden increase in the price of oil, इस तरह से इसको करना होगा, that company is our rival since it provides similar services to us, इने, देखे, पहले सेंटेंस को समझने की कोशिश करिए, that company is our rival, वो company जो है हमारी राइवल है, हमारी बिरोदी है, हमारी पैचिजुन्दी है, ऐसा क्यों ह since it provides, क्योंकि यह provide करती है, similar services to us, मतलब हमारी services के similar services यह provide करती है, इसलिए company कैसी हुई, हमारी पैचिजुन्दी हुई, तो हमारी पैचिजुन्दी क्यों ही, क्योंकि इसमें दो company की बात हो रही है, एक हमारी company और एक दूसरी company, ठीक है, यह दौनों company एक दूसरे की क्या है, राइवल हैं तो दो कंपनी की बात हो रही है यानि यहां पर आपको comparative degree चाहिए चुकि दो चीयों को आप compare कर रहे हैं इसलिए यहां पर आपको comparative degree objective की comparative degree का प्रियोग करना पड़ेगा तो दूसरी company इस company की rival इसलिए है तो यहां हम बोलेंगे एंटat lower rates at lower rates ठीक है? इन low rates नहीं बोलेगे क्योंकि यहाँ पर comparison हो रहा है lowest का मतलब हो जाएगा सबसे कम 10 लोग हैं 10 लोग में सबसे कम price तो यहाँ पर 10 लोग तो हैं नहीं यहाँ पर तो केबल 2 parties हैं इसलिए हम ER form का प्रियोग यहाँ पर करेंगे ठीक है? Question number 11 देखते हैं सुधा वर्स डिटर्मेंट तो गेट अबेटर जॉब इन परसुइंग हाईर स्टेडिस यहाँ पर फिर से प्रिजेंट पार्टिसिपल का एक कॉंसेप्ट है कि सुधा जो थी वो डिटर्मेंट थी उसने दरदिश्य कर लिया था बेटर जॉब लेने का क्या करते हुए? हाईर स्टेडिस को परसू करते हुए चुकि यहाँ पर कॉमा दिया है तो कॉमे के साथ हम बाई नहीं लगा सकते हैं लेकिन कॉमे के बाद यहाँ पर कॉमे के बाद हम प्रिजन पार्टी से पर लगा सकते हैं, भाई नहीं लगा सकते हैं, सीधा, ठीक है, कौमे के बाद सीधा प्रिजन पार्टी से पर लगा सकते हैं, तो C इसमें आपका सही आंसर होगा, सुधा was determined to get a better job pursuing higher studies, सुधा determined थी better job को लेने के लिए higher study को परसू करते हुए, तो इस तर during the heavy rains last week, अब देखिए, यहां पर road की जो surface है, वो damage हो गई है, जब heavy rain हो रही थी, कल उसके दोरान, heavy rain के दोरान, और यहां पर last week, यह एक indication दे रहा है, कि यह sentence जो है, यह आपका, किस में है, past में है, last week से हमें पता पढ़ रहा है, कि यह जो sentence है, यह किस में है, यह past tense में है, तो past के according यहां पर helping verb आएगी, और past वाली helping verb है, इसमें यह, D वाली, the surface of the road was severely damaged, जो heavy rain हुई, उसके बाद severely damaged हो गई, काफी बुरी तरीके से, severely मतलब काफी बुरी तरीके से वो damage हो गई, last week से हमें पता पढ़ा कि past tense है, और past equivalent इसमें एक भी नहीं है, cable D इसमें past equivalent है, तो D इ होगा, इंडिया has many laws for regulating to use of lands in urban areas, इंडिया has many laws, इंडिया के पास काफी laws हैं, इंडिया has many laws for regulating the use, इंडिया के पास ऐसे काफी सारे laws हैं, जो regulate करते हैं किस तीच को, regulate the use of land, the use of land in urban areas, तो यहां पर हम भोलेंगे, regulate, इंडिया has many laws to regulate the use of land in urban areas, तो ब यहां पर सही हांशर होगा, इंडिया has many laws to regulate the use of land in urban areas, यहां पर आपका, बी आपका सही आंसर होगा, उस ने उस प्रजेक्ट को अपने हाथ में इसने नहीं लिया क्योंकि वो फेल होने से डर रहा था लेकिन फियर्फुल हम बोलते हैं फिजीकल सिचुईशन के लिए ठीक है सब को जब जंगल में खड़े हैं और आपके साब ने शेर आ गया सब्सक्राइब है तो वहां पर आप फट Crash doors कर सकते हैं क्या हॉन अब कि एचाह terrorism करते हैं कैसा हो सकता है कि क्विशन बघड़ सकती है तो वहां पर आप अफ्रेड 2500 बाइब को यूस करते हैं कि दिद नॉट टेकप दप्रोजेक्ट विकॉस ही वस अफ्रेड अफ्रेड फॉलिंग यहां पर तो भी इसमें आपका सही आंसर होगा इस्टॉक्स वर्दी ओफ रुपीज वन लेक वर दिस्टॉइड इन दा फाइब फायर विच अकर्ड लास्ट नाइट इस्टॉक्स थे जो कंपनी के शेयर्स थे जिनकी कीमत कितनी थी एक लाग रुपए वो डिस्टॉई हो गए फायर में और फायर कब हुई है फायर हुई है लास्ट नाइट हो ठीक है इस्टॉक्स इस्टॉक्स की कीमत कितनी है रुपीज वन लेक इनको क्या हुआ देवर डिस्टॉइड कल डिस्टॉइड हो गए किस चीज में इंदा फायर फायर कहां पर लगी विच अकर्ड लास्ट नाइट लास्ट नाइट हुई तो region is worthy of praise इस तरीके से तो वर्दी का मतलाム dalam Lライk लेकिर यहाँ पर हम कीमत बता रहे हैं और कीमत को हम बोलते हैं वर्थ तो यहाँ पर हम बोलेंगे stocks stocks worth rupees 1 lakh stocks worth rupees 1 lakh stocks जिनकी कीमत थी 1 लाग रुपए stocks जिनकी worth ती जिनकी कीमत थी 1 लाग रुपए तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा A, ठीक है, next sentence देखते हैं, the manager produced evidence to bear out his case against sham, manager ने evidence produce किया, manager produced, ठीक है, manager ने produce किया, किस चीच को produce किया, evidence को produce किया, किस चीच के लिए, to bear out his case against sham, sham, sham के against जो case था, उस चीच को bear out करने के लिए, bear out, यहाँ पर actually कैसा word होना चाहिए, यहाँ पर एक ऐसा word होना चाहिए, जो support के equivalent हो, तो support का equivalent जो word है, वो है bear out, इसका मतलब यहाँ पर आपका answer होगा, low correction required, bear out का आर्थ होता है, support करना, ठीक है, तो इस तरही के से यह question है, मैंने इसमें 16 question लिये हैं, और इस तरह के question निश्यत रूप से, bank PO pre में और IBPS clerk pre में, इस तरह के question आपसे पूछे जा सकते हैं, तो इस video class के बारे में अपना feedback मुझे जरूर दें, और इसके बाद जो next video class है, वो आपको जल्दी ही provide की जाएगी, तो इस video class में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूँगा next video class में, thank you.